Hello student, welcome back. इस वीडियो में हम पावर सीरीज के कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, जो कि हम ये दो क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और इस दोनों में से एक फिक्स है आपका आना, ठीक है ना। हंड्रेड परसेंट फिक्स है। अगर आना होगा पावर सीरीज में से तो हंड्रेड परसेंट फिक्स है कि इसी दो चैप्टर, इसी दो क्वेश्चन में से आएगा आपका, ठीक है। तो हम फाइंड आउट करेंगे, पहले ही भी क्वेश्चन सॉल्व कर चुका है हमने, इलेवेंथ क्वेश्चन सॉल्व किए थे या नाइन्थ क्वेश्चन, टेंथ क्वेश्चन, ऐसे ही लगभग। इस वीडियो में हम कुछ अलग टाइप के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि लीन सीरीज टाइप के होंगे, जो कि फर्स्ट ईयर में हमने ये पढ़ा हुआ है, कन्वर्जेंस निकालने के लिए कॉची वाला फार्मूला यूज़ करते थे। तो हैंस लेकिन इस सीरीज़ को हमें पावर सीरीज मतलब कि इसके रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस निकालना है, यानी आर का वैल्यू फाइंड आउट करना है, ठीक है ना। तो स्टार्ट करते हैं, लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। ओके, देखिए अब हमें करना क्या होता है, पावर सीरीज कब होता है कोई फंक्शन, जब वो इस फॉर्म में हो, sigma n tends to zero to finite A n z power n, अगर इस फॉर्म में हो तो क्या होता है, पावर सीरीज होता है। तो इससे कंपेयर करा दो इसे, ठीक है। अब ए एन और जेड पावर एन यानी z z z two z three, मतलब वन यहाँ पे है, जेड का पावर वन, जेड का पावर टू और जेड का पावर थ्री और जेड का पावर फोर, ऐसे आता रहेगा, यानी जेड एन है। और ए एन जो है वो जेड को नेगलेक्ट करके जो बचा है वही ए एन है, तो ए एन ये है हमारा और इसमें ए एन ये इक्वेशन, ठीक है ना। तो अब इसे कंपेयर करा देंगे, ठीक है। तो मान लो यहाँ पे अगर हम ऐसे sigma n tends to zero to infinity के फॉर्म में लिखें, इसे बोलते हैं पावर सीरीज, ठीक है, इस फॉर्म में हो तो। अब देखो जब इस फॉर्म में हम इसे बदलेंगे तो क्या होगा, वन को तो नेगलेक्ट कर देते हैं, इस अगर ऐसा ही क्वेश्चन हो ना तो इसमें वन को नेगलेक्ट कर दिया जाता है। अब यहाँ पे देखो पहले ए था तो फिर बाद में क्या हो जाता है, ए ए प्लस वन हो जाएगा। तो फिर इसके बाद क्या होगा, A A plus one, A plus two, और वैसे ही बाद में A plus three, A plus four, A plus five, ऐसे जुड़ता चला जाएगा। सेम प्रोसेस, यहाँ बी है तो बी प्लस वन हो गया, फिर आगे चल के बी प्लस टू हो जाएगा, फिर बी प्लस थ्री, ऐसे ही कर करके तो हम इसे लिख सकते हैं ए एन के फॉर्म में, मतलब कि इसको लिख सकते हैं सिग्मा, सॉरी ये सिग्मा हमारा थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा बन गया, A A plus one, A plus two, ठीक है, A plus three dot dot कर दे dot dot, A plus n minus one, इस रूप में हम लिख सकते हैं इसे, ठीक है। अब देखो अब यहाँ पे अब बी को भी वैसे लिख सकते हैं हम, B B plus one, B plus two और डॉट डॉट करके डॉट डॉट यहाँ पे हो जाएगा हमारा B plus n minus one, ठीक है, अपॉन और वन है, यहाँ पे वन टू है तो बाद में वन थ्री हो जाएगा, यानी one two three dash dash N तक जाएगा। एन के लिए निकाला हम ना, एन एन हो जाएगा। और फिर देखो सी है तो सी प्लस वन हो गया, तो आगे चल के सी प्लस टू हो जाएगा, सी प्लस थ्री हो जाएगा। तो इसको भी हम लिख सकते हैं C C plus one, C plus two और उसके बाद C plus N minus one bracket. और जेड का पावर एन, तो जेड का पावर वन, जेड का पावर टू, डैश जेड का पावर एन, ठीक है। अभी इस फॉर्म में हो गया हमारा, ये सिग्मा है, ठीक है ना। अब देखो, अब इसमें से ए एन क्या है उसको हम निकाल देते हैं, ए एन। तो इसमें ए एन क्या है, जेड, जेड के पावर एन को छोड़ करके बाकी सब क्या है, ए एन है। तो ए एन हमारे लिख सकते हैं हम A, A plus one, A plus two, dash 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 A plus N minus one bracket, उसका B, B plus one, B plus two, dash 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 B plus N minus one bracket, ठीक है, अपॉन, अब इसको भी ऐसे लिख सकते हैं one two three dash dash N और C, C plus one, C plus two और C plus N minus one और ये ब्रैकेट क्लोज, ये हमारा ए एन निकल गया, ठीक है, कंपेयर करने के बाद। अब ए, अब ये तो हमें पहले फार्मूला से तो होगा नहीं, हम लोग बताया था दो ठो फार्मूला होता है, एक फार्मूला होता है limit N tends to infinity mod A, A N का पावर वन बाई एन, ठीक है। अगर यहाँ पे वन बाई एन होता तब हम वो फार्मूला यूज़ करेंगे। आप अगर आपको ये बढ़िया जानना है तो आप पिछले वीडियो में जा करके देख सकते हैं। तो हम इसमें सेकंड वाला यूज़ करेंगे, इन्वर्स वाला, यानी ए एन प्लस वन, एक और चीज़ हम फाइंड आउट करेंगे जिसमें एन प्लस वन निकालना होगा। तो कुछ नहीं करना है, A, A plus one, A plus two, dash dash A plus N minus one, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या करना है, अब एन माइनस वन तो N A sorry A plus N put कर देना है, ठीक है। आगे का एन प्लस वन जब करेंगे तो एन प्लस वन करेंगे तो ए प्लस एन हो जाएगा, हो जाएगा, ठीक है, ए, ए प्लस एन हो जाएगा। अब देखो, अब यहाँ पे सोचोगे आप यहाँ पे क्यों नहीं रखें एन प्लस वन को, तो एन प्लस वन यहाँ पे पुट नहीं करोगे, इस टाइप के क्वेश्चन में इसमें पुट नहीं किया जाता है, इसमें एक आगे वाला टर्म आने वाला है, तो ए एन माइनस वन है तो इसके आगे वाला टर्म ए प्लस एन होगा, ठीक है। और वैसे ही सेम प्रोसेस करेंगे, B, B plus one, B plus two और dash dash B N sorry B plus N minus one और आगे आने वाला टर्म यानी बी प्लस एन, ठीक है, ये बी प्लस एन है। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे same process one two three. अब देखो डैश डैश एन, एन में यहाँ पे वैल्यू नहीं पुट करना है, एन में वैल्यू नहीं पुट करना है, एन प्लस वन पुट कर देते थे। जैसे यहाँ पे मतलब था ऐसे, अगर एन रहता था तो, तो एन प्लस वन पुट करना होता था, इसमें एन प्लस वन कर देते थे, ठीक है। तो ऐसा कुछ नहीं करना है, इसके आगे वाला टर्म लिखना है, सीरीज है ना ये हमारा, ये आगे टर्म, आगे वाला टर्म क्या होगा, एन प्लस वन हो जाएगा। वैसे ही सी, ठीक है, C plus one, C plus two, dash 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 C और प्लस एन माइनस वन, और आगे वाला टर्म लिखना है हमें, ठीक है ना, यानी सी प्लस एन, ठीक है, क्लियर है। अब देखो, अब फार्मूला के अकॉर्डिंग हम A N plus one upon A N का मॉड निकालते हैं, ठीक है ना। तो जब यहीं से देखो, जब A N upon A N plus one upon A N करोगे तो ये ऊपर जाएगा टर्म, ठीक है, ये ऊपर जाएगा टर्म, जब ऊपर जाएगा तो ये देखो इसमें सारा का सारा चीज़ सेम टू सेम है, बस डिफरेंट क्या है, इसमें A N A plus N है और बी प्लस एन है, और इसमें एन प्लस वन है और सी प्लस एन है। अगर इन चारों को आप निकाल दो, अगर इसको, इसको और ये दोनों को, अगर इन चारों को आप निकाल दो तो ये इक्वेशन देखो दोनों सेम टू सेम हो जाएगा, ठीक है। मतलब कहने का मतलब ये है कि अगर आप कटाओगे, अगर दोनों को डिवाइड करोगे, डिवाइड करने के बाद आपको फाइंड आउट क्या होगा, आपको फाइंड आउट हो जाएगा A plus N B plus N upon N plus one और सी प्लस एन, ठीक है ना। आपको डिवाइड करने के बाद यही मिलने वाला है, ठीक है। आप ऐसे भी देख सकते हो, ये अगर इस चारों इक्वेशन को हम निकाल देते हैं तो ये इक्वेशन क्या हो जाएगा, दोनों सेम हो जाएगा, और जब डिवाइड करेंगे तो कट जाएगा, ठीक है। अब देखो, अब इसमें से हम क्या करते हैं, एन कॉमन कर लेते हैं, तो क्या हो जाएगा, A upon N plus one, इसको इसमें भी एन कॉमन कर लेते हैं तो हो जाएगा B upon N plus one. अब नीचे वाला में भी एन कॉमन कर लो तो one plus one by N, और इसमें से कॉमन करोगे एन तो क्या हो जाएगा C upon N plus one. तो अब एन से सारे कट जाएंगे, तो बचा क्या अब आपका, तो बचा आपका A N plus one but में ए एन का मॉड इक्वल टू क्या बचा आपको, आपको बचा A upon N plus one, B upon N plus one और one plus one by N, ठीक है, और यहाँ पे C upon N plus one. Okay, all right. अब फार्मूला क्या है, one by R equal to radius of convergence निकालने का फार्मूला है ये, limit n tends to finite A N plus one Upon a n mod. Okay all right. अब देखो यहाँ पुट कर दो limit n tends to finite और यहाँ पुट करोगे a upon n plus one, b upon n plus one, one plus one by n, c upon n plus one. और जब यहाँ फाइनाइट पुट करोगे तो जीरो हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, और ये भी जीरो और ये भी जीरो, तो बचा क्या वन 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 वन, यानी क्या हो जाएगा वन, यानी one by r equal to one, यानी हमारा आर का वैल्यू रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस क्या निकल गया, वन निकल गया। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। ये हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठीक है, इसको भी रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस निकालना है, ठीक है ना, सीरीज में है ये, तो power series में ये कन्वर्जेंस निकालना है, रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस यानी आर का वैल्यू फाइंड आउट करना है। तो पहले तो सिंपली हम वैसे ही वही कार्य करेंगे, sigma n tends to zero to finite a n z के पावर एन में इसको लिख देंगे हम। देखो जेड है यहाँ पे, जेड टू हो गया, जेड थ्री हो गया, डैश डैश डैश, तो ये तो जेड का पावर एन निकल गया यहाँ पे, जेड का पावर एन जो भी होगा उसको लिखेंगे हम। अब देखो वन है यहाँ पे, उसका वन इंटू थ्री हो गया, उसका one into three into five हो गया, तो आगे क्या होगा one into three into five into seven, और उसके आगे अगला टर्म क्या होगा, नेक्स्ट टर्म क्या होगा, one into three into five into seven into nine. तो आप इससे आपको इससे मिलता क्या है, one point one into three into five into seven dot dot, हम लिख सकते हैं टू एन माइनस वन। अब देखो टू एन माइनस वन मतलब अगर वन रखोगे आप यहाँ पे तो टू माइनस वन वन मिलेगा, अगर टू रखोगे तो थ्री मिलेगा, फाइव रखो तो ठीक है ना, आपको समझ में आ गया होगा। फिर वही प्रोसेस नीचे भी करेंगे, two two into five, two five eight and two five eight eleven, ठीक है ना, ऐसे ही बढ़ता चला जाएगा। तो आप इसे लिखोगे टू फाइव एट इलेवन और इसे dot dot dash three n minus one n term के फॉर्म में आप ऐसे लिखोगे, ठीक है। सर यहाँ पे जी सिग्मा छूट रहा है, n tends zero to finite, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखो, अब जेड का वैल्यू पुट करो, z z two z three, तो सिंपल है, जेड एन हो गया, कोई भी डाउट नहीं होगा I think, बहुत ही सिंपल है, बस एक ही प्रोसेस है सब। अब देखो ए एन का वैल्यू कंपेयर कर दो और ए एन का वैल्यू इसमें से फाइंड आउट कर लो, तो ए एन का वैल्यू सिर्फ इतना ही होगा, जे जेड एन को निगलेक्ट करके जितना भी सब वैल्यू बचा है जेड एन को निगलेक्ट करने के बाद वो सारे के सारे ए एन का वैल्यू होगा। तो ये हमारा ए एन का वैल्यू होगा one three five seven into sorry dot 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 two n minus one upon two five eight dash dash three n minus one हो गया।
अब ये भी तो सेकंड वाला फार्मूला सही होगा, तो ए एन प्लस वन निकाल लेते हैं, ए एन प्लस वन निकाल लेते हैं हम, तो one three five dash dash two n minus one, देखो ना ध्यान रखना इसमें पुट नहीं करना है, ठीक है ना, इसके आने वाले नेक्स्ट टर्म में पुट करना है। तो टू एन माइनस वन इसके नेक्स्ट टर्म क्या होगा, टू एन प्लस वन होगा, ठीक है ना। और वैसे यहाँ पे two five eight dash dash three n minus one, और इसके आने वाला टर्म क्या होगा, next term three n plus one होगा, ठीक है ना। ऑलराइट, अब देखो यहीं पे अब हमें निकालना क्या है, a n plus one upon n निकालना है, यही ना हमें फाइंड आउट करना है। जब ये अब हम इसे डिवाइड जब करेंगे तब देखो आप ही देखो, अगर हम इन दोनों फॉर्म को अगर देखें ऐसे बंद करके तो ये दोनों क्या है, सेम है। जब डिवाइड करेंगे a n plus one upon a n करेंगे तो ये ऊपर जाएगा टर्म और कट जाएगा, सिर्फ बचेगा क्या, two n plus one upon three n plus one बचेगा। मतलब कहने का मतलब ये है कि अगर हम ऐसे करें mod a n plus one निकालना ही है और ए एन से डिवाइड करना है, तो जब हम डिवाइड करेंगे तो सिर्फ बचेगा two n plus one upon three n plus one, क्योंकि डिवाइड करेंगे तो बाकी सब टर्म क्या हो जाएंगे, कट जाएंगे। और two n plus one upon three n plus one इसलिए होंगे क्योंकि ये वाला अपर ऊपर जाएगा ना, एन प्लस वन ऊपर जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया two n plus one upon three n plus one. अब देखो सिंपली, अब हमें पता है one by r equal to होता है limit n tends to finite, okay, और mod a n plus one upon a n. तो पुट कर दो, one by r equal to हो जाएगा आपका limit n tends to finite, और ये आपने पुट कर दिया value two n plus one upon three n plus one, mod है सॉरी। अब मॉड इसका तो निकलेगा नहीं, आई तो इसमें है नहीं कॉम्प्लेक्स के आप मॉड निकालोगे। अब देखो एक और कार्य करो, इसमें एन कॉमन कर लो, इसमें से क्या करो, एन कॉमन कर लो। तो एन कॉमन करोगे तो two plus one by n हो जाएगा। एन क्यों कॉमन करते हो आप बार बार, क्योंकि एन कॉमन जब करोगे तो जब एन का फाइनाइट का वैल्यू जब पुट करोगे तो जब फाइनाइट से किसी भी नंबर में डिवाइड करते हैं तो वो नंबर क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है। तो हमें इस ईजिली हो गया फाइंड आउट करना। अगर हम मल्टीप्लाई करते फाइनाइट को टू में तो और फाइनाइट नंबर आते हैं, और फाइनाइट करते तो और फाइनाइट नंबर आते हैं, और तब तो ये हो गया ना, ऊपर भी फाइनाइट नीचे भी फाइनाइट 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 फाइनाइट, ठीक है। तो थोड़ा कॉम्प्लेक्स हो जाता है। तो ईजी करने के लिए हम एन कॉमन कर लेते हैं, three plus one by n हो गया। अब एन से एन कट जाएगा तो क्या बचेगा, limit n tends to finite two plus one by n upon three plus one by n, ठीक है। अब हम एन का वैल्यू पुट कर देंगे, यानी लिमिट का वैल्यू पुट कर देंगे तो हमें मिल जाएगा टू अपॉन थ्री, यानी वन आर इक्वल टू क्या निकल जाएगा हमारा, थ्री अपॉन टू, ठीक है ना। कभी कभी ये इक्वेशन प्रूफ करने के लिए भी देता है, ये क्वेश्चन दे देगा और बोलेगा proof that r is equal to three by two, तो इसको ध्यानपूर्वक सॉल्व करिएगा, ठीक है ना। बहुत ईजी क्वेश्चन था। और कुछ थोड़ा अलग हटके क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, वह क्वेश्चन ये है, ठीक है ना। अब देखो, अब तो हमने बात किया डायरेक्ट रे, वो रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस निकाल रहे थे, ठीक है। अब इसमें हमें ये बताना है कि वो डोमेन बताना है, वो रीजन बताना है जहाँ ये पावर सीरीज जो है वो कन्वर्जेंट होगा, ठीक है। Find the domain region of convergent of the power series, मतलब पावर, ये पावर सीरीज गिवन है और इस, इसका यह वह रीजन बताना है जहाँ ये क्या होगा, कन्वर्जेंट होगा, ठीक है। ये, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछ चुका है, ठीक है ना, यही क्वेश्चन, इसीलिए हम इसे पिकअप किए हैं, ठीक है। तब इसे सॉल्व करते हैं। इसे सॉल्व करना वही है, बस आर का वन बाई are का फार्मूला यूज़ करना है। वन बाई are equal to क्या होता है, limit n tends to finite mod में a n plus one upon a n का मॉड, ठीक है ना। यही क्वेश्चन, यही क्वेश्चन सॉल्व करेंगे आप यही यूज़ करके, और फिर फाइंड आउट करेंगे कहाँ पे ये क्या हो रहा है, रीजन जो है कन्वर्जेंट होगा, किस नंबर पे, किस डोमेन पे, ठीक है। Let start, अब स्टार्ट करते हैं। तो मिलता है हमें गिवन क्या था, sigma two i upon z plus i plus one का पावर एन, ठीक है। अब देखो इसमें एक डोमेन इसलिए पूछ रहा है, देखो इस आपको क्वेश्चन में देखकर पता चलता होगा कि जेड का पावर एन तो इसमें गिवन है ही नहीं, जेड का पावर एन इसमें इसी में मिक्स है, ठीक है। तो आप कंपेयर भी नहीं करा सकते हो, ठीक है ना। तो अब आपको पूरा का पूरा लेना पड़ेगा। तो ए एन मान लो आप पूरा का पूरा ले लिए, two i upon z plus i plus one का पावर एन, ओके। अब इसमें ए एन प्लस वन भी फाइंड आउट कर लो, तो two i z plus i plus one power n plus one हो जाएगा, ठीक है ना। इसमें एन का वैल्यू पुट करो तो एन प्लस वन हो जाएगा। और आप ऐसे भी लिख सकते हो इसको, two i upon z plus i plus one का power n into two i upon z plus i का पावर एन प्लस वन। हम इसको इसलिए रखे हैं क्योंकि जब हम फाइंड आउट करेंगे a n plus one upon a n, तो आपको यहाँ पे साफ साफ दिखे कि ये कट जाएगा, तो सिर्फ बचेगा क्या, two i upon z plus i plus one, ठीक है, ऑलराइट। अब देखो जब इसका मॉड निकालेंगे, जब a n plus one upon a n, जब इसका मॉड निकालेंगे तो मॉड में तो ये रहेगा ही टू आई, तो टू आई का मॉड निकालेंगे तो हम क्या हो जाएगा, टू अपॉन Two upon z plus i plus one, इसका मॉड नहीं निकाल पाएंगे तो इसको मॉड में ही रखो, ठीक है। अब देखो क्या करना है, लिमिट ले लो, limit n tends to finite u, sorry a n plus one upon a n mod, तो ये हमारा हो जाएगा limit n tends to finite two upon mod z plus i plus one का मॉड, ठीक है। अब देखो, अब ये गिवन सीरीज कब कन्वर्जेंट होगा, गिवन सीरीज आर कन्वर्जेंट, मतलब ये कन्वर्जेंट होगा कब, if, if limit n tends to finite two upon z plus one plus i का मॉड ये लेस देन हो वन के, तब ये क्या होगा, कन्वर्जेंट होगा, ठीक है ना। ये सीरीज तब कन्वर्जेंट होगी। तब क्या करेंगे, जब इसे सॉल्व करेंगे तो limit two upon z plus one i plus one लिखो, चाहे वन प्लस आई लिखो, बातें की है ये मॉड में है, सॉरी, ये लेस देन होगा वन के। और जब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करोगे तो हो जाएगा आपका z प्लस वन, ये इधर जाएगा तो z plus one i plus one का मॉड ग्रेटर होगा टू से, इधर जाएगा तो ग्रेटर हो जाएगा ना, तो ग्रेटर हो जाएगा टू से। मतलब कि ये अब इससे क्या मिल, मिल रहा है हमें कि this series is convergent for set, sorry for series then, मतलब कि ये कन्वर्जेंट हो तब एक Complex number जो होगा, जो भी Complex number होगा वो आउटसाइड लाई करेगा, कहाँ, सर्किल के आउटसाइड, ठीक है ना। तो लिखेंगे हम the series, the series is convergent, series is convergent then the complex number, then the complex number lies outside the circle, मतलब सर्किल के आउटसाइड लाई करना होगा, यानी z plus one plus i, इसको एक ब्रैकेट में ले लो, equal to z, sorry two, ठीक है, बस ये इतना होगा, ठीक है ना। आई थिंक आपको समझ में आया होगा। Thanks for watching. हमने तीन ठो क्वेश्चन सॉल्व कराया आपको, ठीक है ना। ओके, अगर अच्छा लगा तो फ्रेंड में शेयर करिए, like और सब्सक्राइब करते रहिए। Thanks for supporting, thanks for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।